नमस्कार दोस्तों, NIFTY BABA चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड, जैसा कि मैंने कहा था कि 16930 एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, 16900 से 17,000 पर अगर NIFTY आए तो वहाँ पे बाय कीजिए। और ये भी समझाया था कि 16,850 टूटने वाला नहीं, क्योंकि वहाँ पर है 200 एमा। तो 200 एमा जहाँ पर भी होता है हमेशा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट होती है और वहाँ से रिकवरी आती आती है। ये मैंने कई बार समझाया हुआ है और जो NIFTY BABA चैनल के दर्शक हैं उन्हें पता है कि 200 एमा से हमने बाय करना है और वहाँ से हमने सेल नहीं करना। तो वही हुआ, 16,900 से सीधा ऊपर 17,100 तक हमें 300 पॉइंट का भारी भरकम प्रॉफिट हुआ। हालांकि इतनी हाईली वॉलेटाइल मार्केट जो कभी प्रेडिक्ट नहीं की जा सकती, सिर्फ जो NIFTY BABA चैनल के दर्शक हैं उन्हें ज़रूर प्रॉफिट हुआ, क्योंकि उन्हें पता था कि 16,800 का हमने स्टॉप लॉस रखना है, हमने यहाँ पे बाय करना है, सेल नहीं करना। तो काफ़ी अच्छा प्रॉफिट हुआ, आप सबको कॉन्ग्रेचुलेशंस। और जो दर्शक नए नए आए हैं उन्हें भी बता दें कि आपके लिए भी ये ट्रेडिंग बहुत आसान हो जाएगी अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और रेगुलर देखेंगे। तो जो दर्शक नए हैं सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन का बटन दबाइए, नीचे फ्री टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया है उसे जरूर क्लिक कीजिए, क्योंकि वहाँ से भी हम काफ़ी ज़्यादा नॉलेज दे देते हैं। सुबह सुबह मैंने काफ़ी कुछ वहाँ पे कमेंट्री दी है और डेली कमेंट्री मेरी उस वहाँ पर भी सुबह आती है। उसके अलावा डीमैट अकाउंट के लिंक दिए हैं, वहाँ से क्लिक कीजिए, अपना डीमैट अकाउंट खोलिए, फ्री में खुलता है और बड़ी बड़ी कंपनी उसके वो डीमैट अकाउंट है, वहाँ से आपको सर्वर की भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अब हम आते हैं bank NIFTY पे। तो bank NIFTY में देखिए, मैंने कहा था कि सैंतीस चार सौ पचास पे ही आपने बाय करना है। पहले bank NIFTY नीचे खुली, जैसे ही सैंतीस चार सौ पचास के ऊपर आई एक ब्रेकआउट आ गया और सैंतीस छः सौ तीस three seven six three zero तक के हमें टारगेट मिले, जहां एग्जैक्टली मैंने ब्लैक लाइन लगाई थी। तो वहां पर हमें 200 पॉइंट का हमें bank NIFTY में अच्छा खासा प्रॉफिट हो गया। अब हम आते हैं आज की मार्केट पर और अब हम आते हैं स्टॉक्स पर भी। हमने दो स्टॉक्स दिए थे, एक तो दिया था H A L. H A L को हम 50 मिनट की चार्ट पे देखते हैं क्या किया हमने। 15 मिनट के चार्ट पे देखिए, हमें मौका नहीं मिला 1304 पे सेल करने का। हालांकि मैंने कहा था कि 1304 तक कोई जंप आए तब सेल करना, तो इसलिए हमने इसमें कोई ट्रेड नहीं की। दूसरा स्टॉक था सिंजिन। सिंजिन को हमने वहीं एग्जैक्टली 550 का पे हमने सेल किया और एग्जैक्टली 552 स्टॉप लॉस से ही घूम गया और नीचे हमें 540 तक के टारगेट मिले। तो इस तरह से हमें 10 पॉइंट का प्रॉफिट काफ़ी अच्छा खासा इसमें भी हो गया। अब आते हैं कि अब मार्केट में चल क्या रहा है। देखिए, जैसे कि आप सबको मैंने टेलीग्राम चैनल पे सुबह सुबह बता दिया था कि क्या क्या हुआ है। आ, मैं थोड़ा सा फिर भी एक फॉर्मेलिटी से एक बता देता हूँ ताकि जो जिन्हें कुछ नहीं पता उन्हें भी पता चल जाए। ये देखिए, यूक्रेन ने इस एरिए पे, रशिया ने सॉरी, इस एरिए पे कब्जा कर लिया है। ये ये है ईस्ट यूक्रेन एरिया, ये वाला एरिया, इस एरिए पे कब्जा किया है। और कब्जा भी किसके थ्रू किया है? जो उसके आतंकवादी यहाँ रहते हैं, मतलब कि वो लोग जो प्रो रशियन है वो यूक्रेन के ख़िलाफ़ किए हुए इसने, और इन लोगों ने उन दो शहरों पे कब्जा कर लिया। उसके वजह से क्या हुआ, रशिया ने अपनी फोर्सेस यहाँ पे पूरी तरह कब्जा करके इन्हें घोषित कर दिया कि ये एक अलग देश है। तो इस तरह से यूक्रेन रशिया का एक तरह से एंट्रेंस हो गई है यहाँ तक। ये एरिया पहले से ही रशिया के कब्जे में है, अब ये एरिया भी आ गया, अब यूक्रेन इतना सा रह गया है। तो अब हुआ क्या है, अब सवाल ये उठता है कि हमारी मार्केट क्यों रिकवर हुई जबकि इतनी पैनिक थी। देखिए, पैनिक तो काफ़ी ज़्यादा है, अभी भी पैनिक है कि कहीं नाटो या यूएस अटैक ना कर दे। अभी फ़िलहाल सारे देशों ने लगभग जो यूरोप और अमेरिकन कंट्रीज़ हैं उन्होंने सैंक्शन लगाए हैं। यूरोपियन मार्केट सबसे ज़्यादा टूट रही है, क्यों? क्योंकि यूरोप को जितनी भी एनर्जी मिल रही है, जैसे तेल हो, गैस हो, वो सारा कुछ रशिया से मिल रहा है। और यूरोप ने ही अब सैंक्शन लगाए हैं रशिया पे, मतलब उन्होंने अपने पैर पे ही कुल्हाड़ी मारी है, क्योंकि अब वो वहाँ उससे रशिया से ना गैस लेंगे ना तेल। तो अब जर्मन में काफ़ी ज़्यादा गैस की कमी आएगी। यही कारण है कि जर्मन की मार्केट डैक्स सबसे ज़्यादा टूटी है इस टाइम, पूरे वर्ल्ड सिनेरियो में अगर देखें सबसे ज़्यादा डैक्स टूट रहा है। और उसके अलावा अमेरिका भी जो बैन लगा रहा है उसको भी काफ़ी नुकसान होगा। उसके साथ साथ इंडिया को भी काफ़ी नुकसान है, क्योंकि रशिया से, रशिया के अंदर इंडिया की काफ़ी कंपनीज काम करती है। तो जिस तरह से ये सैंक्शन लगे हैं, तो इन अगर यूएनओ ने लगा दिए सैंक्शन रशिया पे, तो इंडिया को अपनी कंपनीज वहाँ से निकालनी पड़ेंगी। मतलब कि कुल मिलाकर रशिया को कम लॉस होगा। जो देश दूसरे हैं जिस जिन्हें रशिया से प्रॉफिट होता है, रशिया का फ़ायदा मिलता है, खासकर एनर्जी का घर है रशिया, तो वो उन देशों को काफ़ी नुकसान होगा। यही कारण है कि हमारी भी मार्केट गिरी। अब सवाल उठता है रिकवर क्यों हुई? देखिए, रिकवर इसलिए हुई, मार्केट ये मान के चल रही थी अगर रशिया ने यूक्रेन के अंदर कब्जा किया तो नाटो संगठन हमला करेंगे रशिया पे, पर ऐसा कुछ नहीं हुआ। और यूएस भी बचता हुआ दिखाई दे रहा है। इन सब ने यूएस और नाटो ने सिर्फ मुंह से ही आलोचना कर दी है कि हम इसकी कड़ी आलोचना करते हैं, और उसके साथ साथ सिर्फ सैंक्शन लगा दिए रशिया पे। तो कुल मिलाकर युद्ध नहीं हुआ। तो युद्ध ना होना इसका एक बड़ा कारण है कि हमारी मार्केट रिकवर हुई है, हमारी नहीं बल्कि पूरे वर्ल्ड की मार्केट रिकवर हो रही है। ये देखिए, ये यूएस थर्टी देखिए काफ़ी ऊपर आ चुका है, लगभग 230 पॉइंट ऊपर है यूएस थर्टी। मतलब कुल मिला के ये है कि मार्केट इस बात से खुश है कि युद्ध नहीं हुआ, मिसाइलें नहीं चली दूसरी तरफ से, सिर्फ मुंह से लड़ाई चल रही है, तो इसका मार्केट कोई बुरा नहीं मानती। तो ये चलता है तो चलने दो, इसका हमें हमें कोई नुकसान नहीं है, ना किसी मार्केट को नुकसान है। बिजनेस को तो तब नुकसान होता है जब भागदौड़ मच जाए, मिसाइलें चलें और एक दूसरे की तबाही हो, तब स्टॉक मार्केट में भारी तबाही आनी थी, पर अब नहीं आएगी। इसीलिए है कि जो भी शॉर्ट लगे थे सारे शॉर्ट रिकवर हुए और भारी शॉर्ट कवरिंग हमें देखने को मिली है। इस टाइम अगर आप सिंगापुर NIFTY भी देखेंगे तो वो इस टाइम 80 पॉइंट ऊपर है, मतलब सिंगापुर NIFTY भी अब सत्रह एक सौ बयासी पर आ चुकी है, काफ़ी नीचे से रिकवर कर गई है सत्रह एक सौ से। हालांकि तीन पैंतीस तीन चालीस पे ये सत्रह एक सौ पे बंद हुई थी, तो ये भी अस्सी पॉइंट ऊपर है इस टाइम। मतलब मार्केट सारी रिकवर कर गई है, भाई युद्ध नहीं होना चाहिए, बाकी सब ठीक है। तो अब हम आते हैं कि कल के लिए कौन सा स्टॉक है। तो कल के लिए मैं एक ही स्टॉक लेकर आया हूँ, क्योंकि कोई भी स्टॉक चार्ट पे इतना क्लियर नहीं था जितना ये था। इसने 450 के नीचे क्लोजिंग दी है, ये एक बड़ी बड़ा डाउनसाइड ब्रेकआउट है, ये देखिए, क्योंकि ये बार बार 450 से सपोर्ट लेता है। इस बार इसने 450 को तोड़ दिया और उसके नीचे चले गया ग्लेनमार्क। तो 450 तक कोई भी जंप आए आपने सेल करना है, 453 का स्टॉप लॉस रखना है और टारगेट 428 के रहेंगे। अब हम आते हैं bank NIFTY पर कि bank NIFTY में हमने क्या करना है। ये देखिए, जैसे कि मैंने कई बार आपको बताया है कि 37450 ही एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है और इस टाइम अगर bank NIFTY ने क्लोजिंग दी है तो उस सपोर्ट के नीचे दी है। तो इसलिए अगर मान लीजिए कल फ्लैट खुलता है इसी जगह पे सत्रह चार सौ पचास के नीचे नीचे, तो आपने बिल्कुल भी इसमें ट्रेड नहीं करना, आपने वेट करनी है, या तो ऊपर चली जाए सैंतीस छः सौ पचास के ऊपर जाने पर ही आपने सैंतीस चार सौ की कॉल लेनी है। अब ध्यान रखना इस चीज़ का। और स्टॉप लॉस आपने जो रखना है सैंतीस दो सौ का रखना है। क्यों? क्योंकि जो 50 डैम है वो 37271 पर है, तो 50 डैमा एक बड़ी सपोर्ट का काम करेगा। तो सैंतीस दो सौ का स्टॉप लॉस, 37200 का स्टॉप लॉस, 37650 के ऊपर जाने पर ही bank NIFTY की कॉल सैंतीस दो सौ की लेनी है और टारगेट 37804, 38105, 37804 है 100 एमा, 38105 है 20 एमा, फिर 38262, 38588 और 38690 तक के हमें टारगेट मिल सकते हैं। नीचे की ओर मान लीजिए कि फ्लैट खुल गई तो वेट करनी है टूटने की, कहाँ तक, काफ़ी नीचे टूटने पर ही आपने सेल करना है। छत्तीस चार सौ के नीचे, three six four double zero के नीचे जाने पर ही आपने छत्तीस पाँच सौ की पुट बाय करनी है। Stop loss two hundred M R रहेगा, मतलब छत्तीस छः सौ, और नीचे जो टारगेट मिलेगा वो मिलेगा three six one eight zero, three six zero six five और three six five three five seven six zero तक के आपको टारगेट मिल सकते हैं। तो ये था कि मार्केट कहाँ कहाँ खुले, फ्लैट खुले कुछ नहीं करना, गैप अप मिले तब बाय करना है, या गैप डाउन मिले, काफ़ी ज़्यादा गैप डाउन मिले तब बाय करना है, वरना यहाँ पूरा सपोर्ट जोन एरिया है, क्योंकि 50 डेमा भी यहीं पर है और 200 डेमा भी अब काफ़ी ऊपर आ चुका है छत्तीस छः सौ पर, तो कहीं पर भी सेलिंग इसमें नहीं बनती। यही कारण है कि टेक्निकली हमारी मार्केट भी रिकवर हुई है। अब हम आते हैं निफ्टी पर। इंडिया विक्स 26.66 और ज़्यादा बढ़ गया है, मतलब काफ़ी ज़्यादा हाई वोलेटिलिटी हो चुकी है। तो इतनी हाई वोलेटिलिटी में ये जो होती है वो बेयर्स के फेवर में ज़्यादा होती है। यही कारण है कि अगर मार्केट ऊपर गई भी तो उतनी नीचे भी आती है, और मार्केट क्लोजिंग टाइम जो नीचे गिरी है उसका कारण इंडिया विक्स ही था और कुछ नहीं। अब हम आते हैं क्रूड पर। क्रूड देखिए काफ़ी अप है 98.12, ये और अप हो जाएगा अगर सैंक्शन ऐसी लगे तो। सैंक्शन, ये सैंक्शन जो लग रहे हैं रशिया पे उसकी वजह से काफ़ी हाई है, युद्ध की वजह से अब हाई नहीं है, ये तो काफ़ी हाई कल ही हो गया था 97 और 98.13 पे है, तो कोई किसी तरह का युद्ध नहीं हुआ, पर सैंक्शन है इसलिए 98 है। अगर युद्ध हो जाता तो ये 100, 107, 125 तक पहुंच जाता, पर ये अच्छी बात है कि किसी तरह का कोई युद्ध नहीं हुआ। यूएस बॉन्ड यील्ड 1.92, ये धीरे धीरे नीचे आ रही है, तो अच्छी बात है। अब हम आते हैं ऑप्शन चेन पर। तो ऑप्शन चेन देखिए क्लियर ही है, सत्रह हज़ार पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट, ऊपर सत्रह पाँच सौ पे ज़बरदस्त कॉल राइटिंग, मतलब सत्रह पाँच सौ स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस, सत्रह हज़ार स्ट्रॉन्ग सपोर्ट, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग सपोर्ट। ये काफ़ी बार अब टेस्ट हो गया है, ये लगा लीजिए कि पाँच छः बार सोलह आठ सौ टेस्ट हो गया, अब छः बार सत्रह हज़ार टेस्ट हो चुका है, सत्रह हज़ार टूटने का नाम नहीं ले रहा, तो एक अच्छी बात है। इधर सत्रह तीन सौ, सत्रह चार सौ पर थोड़े बहुत कॉल राइटर हैं जो अमूमन होते ही हैं अगर मार्केट नीचे हो तो। कल है एक्सपायरी, तो इस बात का आपने ध्यान रखना है। तभी मैंने bank nifty में भी बिल्कुल क्लियर कट ट्रेड दिया आपको कि वहाँ से आपने सही तरीके से ट्रेड करना है। थोड़ा सा भी गलती की तो आप ट्रेड भी हो जाएंगे, क्योंकि कल एक्सपायरी, परसों एक्सपायरी और कल एक्सपायरी माइनस वन डे है, कल भी और ज़्यादा वॉल्टिलिटी बढ़ सकती है, क्योंकि एक्सपायरी के आसपास वॉल्टिलिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ेगी, क्योंकि कोई पुट पोजीशंस ली हुई हैं, कुछ कईयों ने कॉल राइटिंग काफ़ी ज़्यादा कर रखी है फंड हाउसेस ने, तो इसलिए काफ़ी ज़्यादा क्लैश और काफ़ी ज़्यादा युद्ध होने की संभावना है। किसमें? बेयर्स और बुल्स में। ये मैं दूसरा युद्ध नहीं कर कह रहा, ये मैं वो कह रहा हूँ कि बुल्स और बेयर्स की फ़ाइट काफ़ी तगड़ी इस टाइम चल रही है। तो अब हम आते हैं निफ्टी पर, हमने करना क्या है। देखिए वहीं अगर फ्लैट खुले तो अगर कोई डिप आए तब आपने बाय करना है। सोलह नौ सौ से सत्रह हज़ार तक कोई भी डिप आए आपने बाय करते रहना है। सोलह नौ सौ की कॉल हटना नहीं है, स्टॉप लॉस वहीं सोलह आठ सौ रखना है। बार बार वही टारगेट वही होंगे one seven zero two seven, one seven one four three और वन सेवन वन नाइन वन। अगर गैप अप ओपनिंग हो तो सत्रह दो सौ बीस के ऊपर खुलने पर ही आपने सत्रह दो सौ की कॉल ले लेनी है। स्टॉप लॉस सत्रह एक सौ का रखना है और target one seven three two six जहाँ पे है ट्वेंटी डेमा, फिर अगला target one seven four five zero यहाँ पे है फिफ्टी डेमा और फिर है सत्रह पाँच सौ दस यहाँ पे है ज़बरदस्त कॉल राइटर। तो ये था NIFTY का ब्यौरा। अगर फ्लैट खुले डिप आए तब बाय करना है, गैप अप मिले सत्रह दो सौ बीस के ऊपर तब बाय करना है। अब सवाल उठता है कि सेल कहाँ करना है। सोलह आठ सौ के नीचे जाने पर ही हमने सोलह नौ सौ की पुट बाय करनी है। स्टॉप लॉस सोलह सत्रह हज़ार का रखिए और target one six double seven zero, one six seven two eight और वन डबल सिक्स डबल जीरो और वन सिक्स फाइव सेवन जीरो तक के आपको टारगेट मिल सकते हैं। तो ये था NIFTY, bank NIFTY और, और हमारा जो एक स्टॉक दिया है ग्लेनमार्क, इसका कंप्लीट ट्रेड सेटअप। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद है जरूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए ताकि और भी लोगों का फ़ायदा हो सके। थैंक यू, धन्यवाद।